हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है राधा का घर और यहाँ भी सुबह का टाइम है, सभी यहाँ पर सो रहे हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। और फिर तभी यहाँ पर सोनम की आँख खुल जाती है।
हो, अरे अरे अभी तो ठीक से सुबह भी नहीं हुई और मुझे भूख लग गई। मेरे पेट में तो बड़े वाले चूहे कूद रहे हैं लगता है। अरे चलो कुछ खाना पड़ेगा जल्दी से, मेरा पेट बहुत ही दर्द कर रहा है। अरे ये क्या, मम्मी तो अभी सो रही है। चलो चलो जाकर देखती हूँ, राधा आंटी ने कुछ बना कर रखा होगा शायद रात को। <laughs> चलो जाकर देखती हूँ,
या फिर रात का खाना ही होगा, चलेगा मुझे। चलो देखती हूँ।
अरे अरे ये क्या, ये तो पूरा खाली है। जरूर ये शाम नहीं गटका होगा। चलो इसके अंदर देखती हूँ। अरे इसके अंदर भी कुछ नहीं है। मुझे बहुत जोरों की भूख लगी है। <laughs> चलो जाती हूँ मम्मी को जगाती हूँ। हाँ नहीं तो पता नहीं इतनी जल्दी भूख क्यों लग गई मुझे। चलो जाती हूँ मम्मी को जगाती हूँ, वो कुछ बना के दे दे मुझे। अरे लेकिन मम्मी तो सो रही है, वो जगेंगी क्या? मम्मी मम्मी उठिए जल्दी से उठिए। अरे ये क्या, मम्मी मम्मी उठिए उठिए, सुबह हो गई है, चलिए जल्दी से नाश्ता बनाइए, उठिए ना। अरे अरे ये क्या सोनम, तुम मुझे क्यों जगा रही हो इतने सुबह सुबह?
रात को दबा कर तो खाया था राजमा चावल। हाँ, मुझे सोने तो मुझे नींद आ रही है। हो। और फिर यहाँ पर चंदा वापस से सो जाती है।
अरे ये क्या, मम्मी तो सो गई वापस। मम्मी मम्मी उठिए ना, मुझे बहुत ही जोर से भूख लगी है। मम्मी भी ना कितनी आलसी है, एक लोटी बेटी का बात भी नहीं सुनती है। मम्मी मम्मी उठ जाइए उठ जाइए, मम्मी प्लीज ना उठ जाइए, एक सूखा सा पराठा ही बनाकर दे दो ना प्लीज, बहुत ही भूख लगी है।
अरे सोनम तुम यहाँ से चले जाओ, मैं तुम्हें बता रही हूँ, मुझे बहुत ही गुस्सा आ रहा है। ये बच्चे भी ना मुझे परेशान करके रखे, चलो जाओ यहाँ से। हाँ नहीं तो मुझे सोने भी नहीं दे रहे हैं।
अरे मैंने तो मम्मी को ऐसा कुछ भी नहीं बोला, लेकिन इन्होंने मुझे कितना जोर से डांट दिया।
मुझे बहुत ही ज्यादा गुस्सा आ रहा है। रुकिए मम्मी, मैं आपको अभी बताती हूँ। अरे अरे आ, अरे बाप रे सोनम, ये तुमने क्या किया? ये लड़की भी ना, आज इस लड़की को मैं नहीं छोड़ूंगी। अरे मुझे कितना जोर से लग गया है मेरी कमर। <laughs> आज तो सोनम ने पूरी की पूरी हद पार कर दी, आज मैं इसे नहीं छोड़ूंगी।
<laughs> अरे देखो तो जरा मम्मी को कैसे गिर गई। <laughs> अच्छा मम्मी अब आप उठ गई है ना अच्छे से, चलिए जल्दी से कुछ बना दीजिए, मुझे भूख लगी है।
अरे अरे ये क्या, दीदी कितनी जोर से चिल्लाने की आवाज कैसे आई? दीदी क्या हुआ क्या हुआ? अरे दीदी आप नीचे कैसे गिर गई? रुकी रुकी मैं अभी आती हूँ। अरे राधा देखो सोनम ने क्या किया, उसने मुझे खटिए से नीचे गिरा दिया। अरे क्या, कैसे? रुकिए रुकिए दीदी मैं अभी आती हूँ। अरे लेकिन सोनम ने ऐसा क्यों किया?
अरे राधा, ये सोनम ने मेरा खटिया पूरा खड़ा कर दिया और मैं नीचे गिर गई। आज इस लड़की को तो मैं नहीं छोड़ूंगी, देख लेना। अरे दीदी संभालिए पहले अपने आप को, जाने दीजिए, बच्ची है, शायद गलती से हो गया होगा, छोड़ दीजिए। क्या गलती से? इस लड़की को तो मैं आज नहीं छोड़ूंगी। और राधा तुम मेरे पीछे बिल्कुल भी मत आना, वरना देख लेना। रुक जाओ सोनम, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी आज।
अरे अरे ये क्या, मम्मी तो लगता है बहुत ही बुरा मान गई। अरे आज तो मेरी खैर नहीं। राधा आंटी, अरे नहीं चलो भागती हूँ जल्दी से।
रुक जाओ शैतान कहिए कि तुमने मेरा कमर तोड़ दिया, आज तो मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी चाहे कुछ भी हो जाए।
अरे मम्मी माफ कर दीजिए।
अरे बाप रे बाप, दीदी तो बड़ी गुस्से में थी। आज तो सोनम की खैर नहीं, आज सोनम की शामत आएगी, देख लेना। सोनम को तो ऐसा नहीं करना चाहिए था, आज वो तो नहीं बचने वाली है। अरे क्या करूँ, पीछे जाऊँ या नहीं? अरे नहीं नहीं, दीदी ने तो मुझे भी डांट के रखा है, मैं नहीं जा सकती हूँ।
और यहाँ पर श्याम सारी चीजें देखकर जोर जोर से हंस रहा होता है। <laughs> सोनम। <laughs>
अरे देखो तो जरा इस लड़की को कैसे हंस रहा है। श्याम चुप हो जाओ वरना देख लेना मेरे तरफ से भी तुमको एक दो चपेट पड़ जाएंगे। हैं, बेचारी सोनम।
और यहाँ पर चंदा सोनम का पीछा कर रही होती है। मम्मी माफ कर दीजिए, माफ कर दीजिए।
अरे तुम्हें कैसे माफ करूँ, रुको मैं तुम्हें बताती हूँ। अरे आ, अरे बाप रे बाप, लगता है आज मेरी कमर एकदम से टूट जाएगी। ये सोनम भी ना आज मैं इसे नहीं छोड़ूंगी।
<laughs> अरे मम्मी अपने आप को तो देखिए, आप थोड़ी ना मेरे पीछे भाग सकती हैं। <laughs> अब आप बुढ़ी हो गई हैं। <laughs>
क्या तुमने क्या बोला, मैं बुढ़ी हो गई हूँ? आज लगता है इस लाठी के दो टुकड़े हो ही जाएंगे। आज तुम जहाँ तक भागोगे मैं वहां तक आऊंगी। चलो चलो तुम्हें बताती हूँ मैं।
अरे अरे ये क्या, मम्मी तो और ज्यादा गुस्सा हो गई। अरे नहीं, मुझे नहीं हंसना चाहिए था और मैंने कुछ भी बोल दिया। अरे मम्मी माफ कर दीजिए, माफ कर दीजिए।
हाँ पहले तुम रुको तो फिर तुम्हें अच्छे से माफ करूंगी, रुक जाओ।
और यहाँ पर चिंकी ट्री हाउस के पास खेल रही होती है। अरे वाह, बहुत ही मजा आ रहा है ये ये। अरे लेकिन सोनम कहाँ पर रह गई? वो तो बोल रही थी कि वो जल्दी ही आ जाएगी। ये लड़की बिना पता नहीं कहाँ पर रह गई। <laughs> बहुत ही मजा आ रहा है ये, लेकिन सोनम आ जाएगी तो और भी ज्यादा मजा आने लगेगा। अरे अरे ये क्या, अरे तो सोनम है। अरे लेकिन ये ऐसे भाग क्यों रही है और आंटी क्यों आ रही है उसके पीछे? अरे ये क्या, अरे अरे चिंकी तुम यहाँ पर हो क्या? अच्छा हुआ तुम मिल गई मुझे। अरे सोनम क्या बात है, तुम इतनी डरी हुई क्यों हो, क्या बात हो गई? अरे चिंकी आज मुझसे बहुत ही बड़ी गलती हो गई, आज मैंने मम्मी के सातवें आसमान वाला गुस्सा जगा दिया। अरे क्या, अरे अब तो तुम गए सोनम। अरे हाँ, अरे ये क्या, मम्मी तो आ रही है। अरे मैं क्या करूँ, कहाँ जाऊँ कहाँ जाऊँ?
चिंकी सुनो, मैं ट्री हाउस में जा रही हूँ अपने, प्लीज तुम मम्मी को कुछ भी मत बताना, ठीक है ना? चलो मैं जाती हूँ जल्दी से। अरे चलो चलो चलती हूँ जल्दी से।
और यहाँ पर सोनम जल्दी जल्दी ट्री हाउस पर चढ़ने लगती है।
हे ऊपर वाले, मुझे बचा लेना मम्मी के गुस्से से। लगता है आज मैं बहुत ज़्यादा मार खाने वाली हूँ। <laughs> मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, मुझे मम्मी को सॉरी बोल देना चाहिए था पहले ही। अरे नहीं, बस आज मैं कैसे भी बच जाऊँ मम्मी के गुस्से से। अरे ये क्या, सोनम ने तो मुझे बहुत ही बड़ा काम दे दिया। मुझे तो बहुत ही डर लगता है चंदा आंटी से, मैं उनसे झूठ कैसे बोलूँगी। अरे नहीं, वो तो आ रही है। अरे
और फिर तभी वहाँ पर चंदा आ जाती है। अरे ये लड़की आखिर कहाँ पर गायब हो गई? अरे चिंकी, चिंकी बेटा जल्दी सुनो मेरी बात।
अरे ये क्या, मम्मी तो आ गई। नहीं नहीं, अरे चलो मैं यहीं पर छिप जाती हूँ।
अरे चिंकी बेटा, तुमने सोनम को देखा क्या? तुम्हारी दोस्त को, वो यहाँ पर आई है क्या? तुमने देखा है उसे?
वो च, च, चं, चंदा आंटी, मैंने नहीं देखा सोनम को। कौन, मेरा मतलब सोनम यहाँ पर नहीं आई है। सॉरी, लेकिन मैंने उसे यहाँ पर नहीं देखा है।
अच्छा सच में चिंकी, तुम सच बोल रही हो ना? कहीं तुम झूठ तो नहीं बोल रही हो ना? देखो मेरी आंखों में ध्यान से।
नहीं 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 चंदा आंटी, मुझे नहीं देखना। आखिर मैं आपसे झूठ क्यों बोलूँगी? सोनम यहाँ पर नहीं आई है। आप जाइए जल्दी से यहाँ से, जाकर कहीं और देखिए, शायद वो राहुल के साथ हो।
अच्छा, लेकिन मुझे तुम्हारी बातों में तो कुछ गड़बड़ लग रही है। जरूर दाल में कुछ काला है, जरूर सोनम यहीं पर छुपी है। सोनम तुम कहाँ पर हो? सोनम, अरे कहीं ट्री हाउस में तो नहीं है? अच्छा ये बात है। चलो चलो सोनम, अब छुपने का कोई फायदा नहीं है, मैंने तुम्हें ढूंढ लिया है। अब तुम वहां से कहाँ भागोगी? <laughs> चलो अब नीचे आ जाओ, आज तो तुम्हारी हड्डी पसलियां एक कर दूंगी।
नहीं, मुझे नहीं आना मम्मी, माफ कर दीजिए, माफ कर दीजिए, अगली बार से ऐसा नहीं करूंगी, प्लीज प्लीज माफ कर दीजिए ना, गलती हो गई, सॉरी ना मम्मी, प्लीज माफ कर दीजिए।
चली जाइए आप यहाँ से। अरे देखो तो जरा इस लड़की को कैसे जबान लड़ा रही है। अच्छा ये बात है, रुको मैं अभी आती हूँ, आज तो तुम्हें मैं बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगी, रुको मैं अभी आती हूँ।
अरे अरे ये क्या, मम्मी तो ऊपर आ रही है, चलो चलो जल्दी से आकर सीढ़ी ऊपर कर देती हूँ।
अरे इस पे मैं कैसे चढ़ूँ?
अरे मम्मी मत चढ़िए मत चढ़िए, चलो जल्दी से सीढ़ी ऊपर कर देती हूँ।
अरे अरे सोनम तुम क्या कर रही हो? <laughs> अब आकर दिखाइए आप। <laughs> मम्मी आप तो नहीं चढ़ पाएंगी ऊपर। <laughs>
नहीं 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 नहीं, मुझे पकड़ के दिखाइए। अरे ये सोनम क्या कर रही है, कहीं पागल वागल तो नहीं हो गई है? अरे पागल लड़की तुम क्या कर रही हो? चंदा आंटी तुम्हें नहीं छोड़ेंगी, उतर जाओ जल्दी से। नहीं नहीं मुझे नहीं उतरना, वरना मम्मी मुझे नहीं छोड़ेंगी, कुछ भी हो जाए मैं यहीं पर रहूंगी।
अच्छा तो ये बात है, हाँ हाँ रहो बेटा वहीं पर रहो। खाना खाने कहाँ पर आओगी?
आज देखना मैं तुम्हारी सारी हरकतें तुम्हारे पापा को बता दूंगी, फिर देखना। हाँ, बड़ी आई, कभी ना कभी तो नीचे उतरना ही पड़ेगा। और चिंकी, ये लड़की मुझसे झूठ कब से बोलने लगी? तुम्हारी आखिर हिम्मत कैसे हुई मुझसे झूठ बोलने की? आज के बाद तुम और सोनम मुझसे बात मत करना। हाँ चलो मैं जाती हूँ, आज अच्छा अच्छा खाना बनाकर हम खाएंगे और इन दोनों को तो बिल्कुल भी नहीं देंगे। हैं।
अरे ये क्या, सोनम की वजह से चंदा आंटी ने मुझे कितना डांटा। सोनम तुम बहुत ही गंदी हो, बहुत ही गंदी हो। हाँ? तुम्हारी वजह से मुझे चंदा आंटी ने बहुत ही डांटा। अब मैं तुम्हारे साथ नहीं खेलूंगी, मैं जा रही हूँ। अरे अरे चिंकी रुक जाओ, चलो साथ में खेलते हैं। अरे ये क्या, ये तो चली गई। अरे अब तो मुझे यहाँ पर अकेले ही रहना पड़ेगा, घर पर भी नहीं जा सकती हूँ और चिंकी के पास भी नहीं, मैं तो यहाँ पर फंस गई।
दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you for watching.